एलो दोस्तों वेल्कम बेक टुदे गुद्धाती चैस जोन बुड़ा पेस्ट लाइन में हम लोग देख रहे थे बुड़ा पेस्ट के ट्रैप्स बहुत सारे ट्रैप्स है बुड़ा पेस्ट में लास वीडियो में मैंने बहुत कुछ बताया है आपको आज और भी कुछ न पाइव नाइट जी फोर अब आपका नाइट फाइव पर थ्रेड दे रहा है यहाँ पर वाइट के बारे में हमने देखा था एपफोर 25 और 24 वेरिशन लास टाइम में बताया था अब यहाँ पर जो में लाइन है बिशॉप एपफोर यह है में लाइन इसके अगेंस आपक नाइट सी सिक्स फिर से यह पॉंड के उपर आटेक बढ़ाना है नाइट एप थ्री वाइट इसे सपोर्ट एक्स्ट्रा करेगा यहाँ पर आपको खेलना है बिशॉप भी हो चैक नाइट सी थ्री यह बैड मुव है क्योंकि पॉंड डबल होते है नाइट डी टू यह परफेक्ट मुव है वाइट के लिए यहाँ आपको रिप्लाइ देना है क्वीणी स्यावन अब पॉंड के उपर थ्री प्रेशर आ चुके है और दो ही सपोर्ट है तो वाइट क्या र और यहां एट के बाद नाइट इफाइव अगर एट एक्स बीफोर करता है तो सिंपल नाइट चैक्मेंट तो एट एक्स बीफोर अभी पॉसिबल नहीं है नाइट टेक्स एफाइव में क्या होता है फिर से नाइट टेक्स एफाइव और अभी भी एक्स बीफोर कॉसिबल नहीं है क्योंकि नाइट देशरे चैक्मेंट है चैक्मेंट सेव करने के लिए सपोर्ट एथ्री करते हैं एथ्री में बिशब टेक्स डीटू क्वीन टेक्स डीटू तो यह ब्लैक के लिए काफी बहतरीन पोजिशन है अलकी ब्लैक को पॉन वापस भी मिल गया और पोजिशनली स्ट्रॉंग दूसरा वेडियेशन आपको बताता हूं ज्यान रखे दोस्तों हर एक वेडियेशन बहुत ही जरूरी है गर पे बॉर्ड के पर वन बाइवान आपको प्रैक्टिस करनी जरूरी है अब ब्लैक से विशब F4 के बाद नाइट C6 के बदले विशब B4 चैक भी दे सकते है पहले यहां भी सेम पोजिशन होगी नाइट D2 उसके बाद एक और हूँ है D6 E-D6 और यहां पे QF6 विशब डबल आटेक और विशब पे बेस्ट ओप्शन है विशब G3 या फिर विशब G3 भी सहीं नहीं लग रहा है यहां पे देखते है E3 E3 में QB2 रूप पे टेक है विशब टेक्स नाइट थ्रेट है उसके बाद क्विशब टेक्स रूप वाइट खिल अगर नाइट F3 और यहां विशब टेक्स D6 यह सिचेशन काफी अच्छी है ब्लैक के कंट्रोल में सपोर्ड यहां पे G3 करते हैं तो यहां आपको खेलना है G5 अब और मुव बिशब मुव नहीं कर सकते क्यांकि बहुत डेडली पोजिशन हो जाएगी नाइट E4 पॉसिबल नहीं है यहां पे नाइट पीन है तो डी टेक्स C7 सपोर्ट तो सिम्पल नाइट C6 एथरी काउंटर एटेक्ट और यहां पे आपको जी क्रोज एपफोर आफटर एटेक्स B4 पॉन टेक्स पॉन नाइट E4 यह काउंटर एटेक्ट बेस्ट मुव है क्योंकि वाइट पॉन चैप्चर नहीं कर सकता क्विन चैक्मेट है तो नाइट E4 नाइट E4 के रिप्लाइए में जी एप्टू चैक नाइट टेक्स एप्टू नाइट E4 में क्विन टेक्स एप्टू और गेम लॉज तो यहां पर एक ही ऑप्शन है किंग D2 और देन क्विन टेक्स B2 और यह कंप्लेटली ब्लाक वेनी है तो यहां पर रुक पर भी थ्रेट है चैक है क्विन इंटर्पोस नहीं हो सकता पॉन से नाइट मर रहा है तो यह डेंजरास पोजिशन है वाइट के लिए फोर्थ मुमें नाइट F3 विरीशन भी दिखाता हूं आपको जैसे कि पाउंड जब बिशप F4 के बजाए वाइट अगर नाइट से सपोर्ट करता है पहले तो सिंपल है आपको आटेक ही बढ़ाना है E5 पे E3 और नाइट टेक्स E5 आफटर विशप E2 कई लोग सिंपल पॉन वापस करके डेवलोप में ध्यान देते तो भी कोई दिक्कत नहीं है विशप E2 में G6 यह डाइगनल पूरा डास्पेर पूरा वीख है और ब्लैक के लिए काफी पावरफूल जगा होगी विशप के दोलों हरू कि लिए कर ड्रत पायर सिंपल पि empresa रविशप G7 कि preço रिए देते टी कोई है नाइड एटेक्स इसके रिप्लाइ में आपको खिलना है नाइट एफार बिसब एटू आइटिंक फोर्स मूव है डिफैन्स के लिए और यहां आ जाएगी क्वीन जीपो जीटू पे थ्रेट इसके लिए बिसब एटू जरूरी वरना क्वीन एक्स्रेक अटेक नाइट पे करना है नाइट टेक्स नाइट एट्री चेक आफ्टर बिसब टेक्स एट्री क्वीन एट्री और रूप पे भी थ्रेट है कैस्लिंग पॉसिबल नहीं है क्योंकि बिसब एट्री और गेम ओवर होती है और यह पूजिशन भी ब्लैक की टूटली फ्लेवर में है तो दोस्तों यह बुड़ा पेस्ट की ट्रैक उसके बाद कोलो राडो गेम बीट जोस्तों बुड़ा पेस्ट में मैंने बहुत सारे वेरियेशन आपको बता दिये है साभी वेरियेशन आप अपनी बुक में मेरे दो या तीन वीडियो जो भी है सब में बुड़ा पेस्ट के बारे में हर एक वेरियेशन में ने दिखा दी है आपको अपनी बुक में तैयर कर लिजिए और उसी प्रकर आप प्रैक्टिस कीजिए बहुत मजाएगा खेलने में ब्लैक सेट अब नई ओपनिंग बताता हूँ कॉलोराडो गेमबिट तो कॉलोराडो गेमबिट में क्या होता है E4 अगेंस खेल ली जाती है E4, Nc6, Nf3, F5 यह है कॉलोराडो गेमबिट और यह गेमबिट पूरी आपको शिखने के लिए मेरे नेक्स्ट वीडियो का इंकजार करना पड़ेगा नेक्स वीडियो में इसके बारवे में आपको बहुत ही डीप में समझाऊंगा बहुत लंबी लाइन है बहुत सारे विरेशन से लेकिन पूरा विरेशन सभी हम एक वीडियो में कवर करेंगे तो जल्धी मिलेंगे जहीन जहींगर